गुड आफ्टरनून दोस्तों, आज हम लोग current affairs में 2022 के कुछ जो इम्पोर्टेंट इंडेक्स है उसको हम लोग देखेंगे। जैसा कि आप लोग को पता होगा कि हर एग्ज़ाम में, चाहे आपका एसएससी का हो या अपकमिंग सचिवालय का एग्ज़ाम हो या बीपीएससी हो या किसी भी एग्ज़ाम की अगर हम पैटर्न को देखें तो आप देखिएगा कि current affairs में एक ना एक आपको इंडेक्स से क्वेश्चन देखने को मिल ही लेगा। तो आज हम लोग डिटेल में जो भी 2022 के हमारे जो भी इंपॉर्टेंट इंडेक्सेस जारी किए गए हैं उसमें इंडिया का पोजीशन क्या है, वर्ल्ड में फर्स्ट नंबर पे कौन सा कंट्री है, लास्ट पे कौन सा कंट्री है और कौन संस्था है, कौन सी वो ऑर्गेनाइजेशन है जिसके द्वारा वो इंडेक्स जारी किए जाते हैं, उसके बारे में हम लोग देखते हैं। तो चलिए दोस्तों, आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहला देखिएगा, पहला है हमारा ग्लोबल जेंडर गैप Index 2022, यानी कि 2022 में जो ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स जारी किया गया है उसमें आप देखिएगा कि पहले हम देखेंगे कि आखिर ये इंडेक्स जारी किसके द्वारा किया गया है। तो ये इंडेक्स आपका विश्व आर्थिक मंच के द्वारा, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम यानी कि विश्व आर्थिक मंच, उसके द्वारा ये इंडेक्स जारी किया गया है। अगर हम बात करें कि विश्व आर्थिक मंच की स्थापना कब हुई तो 1971 में हुआ और इसका हेडक्वार्टर आपका स्विट्जरलैंड के कलोग्रो में है। देखिए दोस्तों कि ग्लोबल जेंडर इंडेक्स में आपका नंबर 1 पोजीशन जो है, फर्स्ट रैंक आपका आइसलैंड का आया और भारत हमारा 135वें स्थान पे रहा है। मतलब जाहिर सी बात है कि इंडिया का रैंकिंग थोड़ा कम है। और अगर हम बात करें एक्चुअली में देखिएगा कि ये टोटल 186 कंट्री को ध्यान में रखते हुए ये इंडेक्स जारी किया गया है, जिसमें हमारा भारत 135 नंबर पे आया। और अगर हम बात करें कि इस इंडेक्स में सबसे खराब रैंकिंग किसका आया, तो एज आप जानते होंगे दोस्तों कि सबसे खराब रैंकिंग जो है अफगानिस्तान का आया है। ग्लोबल जेंडर इंडेक्स में सबसे खराब रैंकिंग यानी कि सबसे लास्ट पोजीशन पे हमारा अफगानिस्तान आया है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं और दूसरे इंडेक्स को हम देखते हैं। दूसरा देखिएगा दोस्तों, वैश्विक शांति सूचकांक। आज आप जैसा देख रहे हैं जिस तरह से पूरी दुनिया में अभी युद्ध का सिचुएशन बन रहा है, आप देखिएगा लगभग सारे कंट्रीज के बीच में बहुत सारे ऐसे मैटर्स है जिसके आधार पे कन्फ्लिक्ट हो रहा है। और आप देख ही रहे हैं लगभग 10वां मंथ प्रवेश करने को है यूक्रेन और रसिया के बीच में जो युद्ध हो रहा है। वैसी परिस्थिति में इस इंडेक्स का इंपॉर्टेंस अपने आप में बहुत बढ़ जाता है। देखिएगा ये जो वैश्विक शांति सूचकांक है ये आपको Institute for Economic and Peace Organisation के द्वारा जारी किया गया है। इसमें आपका नंबर 1 स्थान आइसलैंड को आया है और भारत का इसमें रैंकिंग 135 रहा है। अगर हम बात करें पिछले वर्ष यानी कि 2021 में, तो 2021 में भारत का इसमें रैंकिंग 135 ही था, यानी कि हमने ना तो हम इम्प्रूव किए और ना ही हम नीचे गए, मतलब एकदम जस्ट के तस हम लोग जो है उसी पोजीशन को बरकरार रखे हैं। हम लोग 2022 में भी 135 पे हैं, 2021 में भी हम लोग 135 में थे। अगर इस इंडेक्स की भी बात करें, अगर वैश्विक शांति सूचकांक की भी बात करें दोस्तों, तो इसमें भी सबसे खराब रैंकिंग अफगानिस्तान का आया है। जब से अमेरिका अफगानिस्तान से विड्रॉ किया है, अपनी सेनाओं को वापस कर लिया है, और जब से अफगानिस्तान में तालिबान की सरकार आई है तब से हम देख रहे हैं कि लगभग सारे इंडेक्सेस में अफगानिस्तान का पोजीशन बहुत खराब है। और वास्तव रियलिटी भी है कि अफगानिस्तान को बहुत ज़्यादा हर मतलब कह सकते हैं कि हर फेज में उसको सफ़र करना पड़ रहा है। अगले इंडेक्स को हम लोग देखते हैं। अगला है हमारा विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक, मतलब कि पूरी दुनिया में अलग अलग देशों में किस देश में मीडिया को ज़्यादा स्वतंत्रता दी गई है रिपोर्टिंग करने के लिए। मतलब कि बहुत सारे देशों में आप देखिएगा, जैसे चाइना में देखिए, कोई भी मीडिया हाउसेस गवर्नमेंट के खिलाफ कोई रिपोर्ट पब्लिश नहीं कर सकती, गवर्नमेंट के खिलाफ कुछ बोल नहीं सकती। तो इसी आधार पे कि किस देश में मीडिया को कितना ज़्यादा स्वतंत्रता दिया गया है रिपोर्ट करने के लिए या न्यूज़ को पब्लिश करने के लिए। तो देखिएगा ये आपको रिपोर्टर्स विथआउट बॉर्डर्स, जो कि एक फ्रांस की संस्था है, उसके द्वारा ये आपको इंडेक्स जारी किया गया है। इसमें जो पहला स्थान है वो आपका नॉर्वे का था और भारत का 150वां स्थान रहा है। दोस्तों अगर हम बात करें 2021 में तो भारत का इसमें 142वां स्थान था, लेकिन हम लोग 8 पायदान नीचे घसक कर 150 पे आ गए। एक चीज देखिएगा दोस्तों, अब है हम आगे जब हंगर इंडेक्स की बात करेंगे तो उसमें भी इस पॉइंट की हम चर्चा करेंगे कि जितने भी आप लगभग ये सारी ऑर्गेनाइजेशन जो देखिएगा, जो हंगर इंडेक्स या कोई भी मतलब की इंडेक्सेस जारी करती है, वो सारा पश्चिमी देश है, ऑलमोस्ट यूरोपियंस। इन लोगों का भारत सरकार ने बहुत बार देखिएगा कि आपत्ति भी उठाया है, क्योंकि आप देखिए ना कि दुनिया के सबसे बड़े डेमोक्रेटिक, दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश हम हैं, हमारे देश में मीडिया को कितने प्रकार के फ्रीडम्स दिए गए हैं, उसके बावजूद आप हमारे रैंकिंग को देखिएगा, हमारे इंडिया के हर साल लगातार हमारा रैंकिंग खराब होता जा रहा है। अब इसके पीछे देखिएगा भारत ने बहुत सारे इंडेक्स को मानने से भी इनकार कर दिया। चलिए हम आगे देखते हैं, फिर आगे भी बात करते चलेंगे हम। अगला देखिएगा विश्व खुशहाली इंडेक्स यानी कि वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स। अगर हम विश्व खुशहाली इंडेक्स की बात करें तो देखिएगा ये आपका संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क जो न्यूयॉर्क की ऑर्गेनाइजेशन है इसके द्वारा जारी किया जाता है। भारत का स्थान इस बार 2022 में 136 रहा, जबकि पिछले बार हमारा रैंक जो था इसमें 139 था। तो कह सकते हैं कि विश्व खुशहाली इंडेक्स जो है, वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स, इसमें हमने बहुत तरक्की की है और 3 पायदान का हमें फायदा हुआ है। उसके बाद देखिएगा दोस्तों अगला इंडेक्स देखते हैं, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक। आज देख रहे हैं कि पूरे वर्ल्ड में जो क्लाइमेटिक जो चेंज हो रहा है, जलवायु में परिवर्तन हो रहा है, उसको लेकर दुनिया कितना ज़्यादा कंसर्न है। बहुत सारे इसके ऊपर समिट्स हो रहे हैं अलग अलग देशों में, और जो आज वर्ल्ड में जो क्लाइमेट में इतना बड़ा परिवर्तन देखने को मिल रहा है उसको कैसे ओवरकम किया जाए इसके बारे में डिस्कस किया जा रहा है। तो देखते दोस्तों देखिए कि इस बार जो 2000 ये एक्चुअली में ये जो इंडेक्स है ना आपको ये वर्ष 2023 के लिए जारी किया गया है, 22 में जारी किया गया है, बट ये इंडेक्स 2023 के लिए जारी किया गया है। तो देखिएगा कि ये इंडेक्स जो है आपको German Watch and Climate Action Network के द्वारा जारी किया गया है।
इसमें पहला स्थान आपका डेनमार्क का है और भारत का स्थान इसमें 8वां है। अगर पिछले वर्ष 2022 की अगर हम बात करें तो इसमें इंडिया का रैंक 10 था, अभी 8 है। It means कि हम लोगों ने 2 रैंक का तरक्की किया है। अगले में देखते हैं, अगला देखिएगा ग्लोबल हंगर इंडेक्स। दोस्तों हम इसी की बात कर रहे थे, ग्लोबल हंगर इंडेक्स की। अभी अगर बात करें तो अभी आप देख रहे हैं कि यूक्रेन और रसिया में जब से युद्ध शुरू हुआ है पूरी दुनिया में, खास करके आप अगर न्यूज में थोड़ा भी इंटरेस्ट लेते होइएगा तो आप देखिएगा कि उस समय गेहूं को लेकर एक बहुत बड़ा क्राइसिस आया था पूरी दुनिया में। आज भी आप देखिए कि किस तरह से पूरे ग्लोबल लेवल में वीट का प्राइस जो है बढ़ता जा रहा है। आप देखिए ना कि ये जो गेहूं के लिए अफगानिस्तान जैसे देशों का हम मदद कर रहे हैं, अमेरिका जैसे देश ने हमारे सामने हाथ फैलाया, मतलब कि पूरे वर्ल्ड में आप देखिए कि व्हीट का इतना ज़्यादा हम सप्लाई कर रहे हैं, उसके बावजूद देख लीजिए कि बड़ा आश्चर्य लगता है कि इंडिया को हंगर इंडेक्स में 107वें पोजीशन पर डाला गया है। तो ये दिखाता है कि जो पश्चिमी देश है उनकी मानसिकता भारत को लेकर कितनी खराब है। मगर जो भी हो, हम लोग को तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है। और देखिएगा इस ग्लोबल हंगर इंडेक्स में जो है ये आपका वेल्थुंगर हिल्फ जो जर्मनी की एक संस्था है इसके द्वारा जारी की जाती है। इसमें पहला स्थान आपका बेलारूस का है और भारत को 107वें रैंकिंग पे रखा गया है, जबकि 2021 की बात करें तो हमारा 101 रैंक था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अब आगे हम देखते हैं 2022 में बहुत कुछ कुछ इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स हुए हैं, कुछ कुछ महत्वपूर्ण नियुक्तियां हुई हैं। आपको एग्जाम में इससे भी क्वेश्चन देखने को मिलते होंगे, बहुत सारे अपॉइंटमेंट से क्वेश्चन पूछ देता है कि इसकी नियुक्ति कब हुई, क्या है, नहीं है। तो उसी को लेकर हमने तैयार किया है और हम देखते हैं कि 2022 में कुछ कुछ जो महत्वपूर्ण नियुक्तियां हुई हैं, अपॉइंटमेंट्स हुए हैं और उससे जो रिलेटेड पॉइंट्स है उसको हम लोग देखते हैं। तो देखिएगा दोस्तों, जैसे कि पहले देखते हैं, पहला बीसीसीआई जो भारतीय क्रिकेट नियंत्रण बोर्ड है, इसके नए अध्यक्ष हाल ही में रोजर बिन्नी को नियुक्त किया गया है। याद रखिएगा दोस्तों कि ये जो हमारा बीसीसीआई है इसके रोजर बिन्नी के पहले सौरव गांगुली इसके अध्यक्ष थे और हाल ही में चूंकि सौरव गांगुली का कार्यकाल पूरा हो गया तो सौरव गांगुली के रिटायर होने के बाद रोजर बिन्नी को बीसीसीआई का अध्यक्ष बनाया गया है, चेयरमैन बनाया गया है। और ये जो आपका बीसीसीआई है इसका हेडक्वार्टर मुंबई है। बीसीसीआई के बारे में आप जानते ही होइएगा कि जितने भी आपको डोमेस्टिक या इंटरनेशनल मैच जो इंडिया के होते हैं वो सारे बीसीसीआई के द्वारा ऑर्गेनाइज या कंडक्ट करवाए जाते हैं। अगला देखिएगा, अगला अनिल चौहान भारत के नए सीडीएस यानी कि चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बने हैं। दोस्तों आपको पता होगा कि जो सीडीएस का पोस्ट है, एक्चुअली में ये जो हमारा रक्षा मंत्रालय है उसके एक एडवाइज़र होते हैं। इनका काम है जो हमारे नेवी के हेड है, एयरफोर्स के हेड है और आर्मी के हेड है, उन तीनों के बीच में एक कोऑर्डिनेशन स्थापित करना। तो ये सीडीएस पहले हमारे देश के सीडीएस थे बिपिन रावत, जनरल बिपिन रावत जी थे, और प्लेन क्रैश में उनकी विगत पिछले वर्ष मृत्यु हो गई। और वो हमारे देश के जनरल बिपिन रावत जो थे वो पहले सीडीएस थे और उनके असामयिक मौत के बाद अनिल चौहान को भारत का दूसरा सीडीएस के रूप में नियुक्त किया गया। तो याद रखिएगा कि भारत के जो अभी वर्तमान में जो नए सीडीएस बने हैं, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, वो अनिल चौहान है और ये भारत के दूसरे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ है। पहले कौन थे? हमारे जनरल बिपिन रावत थे, जिनकी असामयिक प्लेन क्रैश में मृत्यु हो गई। नेक्स्ट में हम बढ़ते हैं, आर वेंकट रमणी भारत के नए महान्यायवादी यानी कि अटॉर्नी जनरल बने हैं। आपको जैसा पता होगा अटॉर्नी जनरल के बारे में आपने पॉलिटी में पढ़ रखा होगा कि ये जो अटॉर्नी जनरल है ये हमारे भारतीय संविधान के आर्टिकल 76 में इसका प्रोविजन है। बहुत बार क्वेश्चन पूछता है कि जो अटॉर्नी जनरल है उनको किस आर्टिकल के द्वारा उन्हें अपॉइंट यानी कि नियुक्त किया जाता है। तो याद रखिएगा दोस्तों कि आर्टिकल 76 के द्वारा हमारे जो भारत के राष्ट्रपति है, भारत के राष्ट्रपति के द्वारा अटॉर्नी जनरल को नियुक्त किया जाता है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें है, आपको पता होगा कि इनका कार्यकाल जो है 6 वर्ष या 65 वर्ष इनका कार्यकाल होता है। उसके बाद एक क्वेश्चन जो सबसे ज्यादा अटॉर्नी जनरल के बारे में पूछता है दोस्तों, वो क्वेश्चन ये पूछता है कि हमारे देश के फर्स्ट लॉ ऑफिसर कौन है? हमारे देश के फर्स्ट लॉ ऑफिसर कौन होते हैं? तो ये अटॉर्नी जनरल होते हैं। हमारे देश के जो प्रथम विधि अधिकारी, अगर आपसे पूछे कि किसको देश का प्रथम विधि अधिकारी यानी कि फर्स्ट लॉ ऑफिसर कहा जाता है, तो आपके अटॉर्नी जनरल होंगे। नॉर्मली अगर अटॉर्नी जनरल को देखिएगा तो सेंट्रल गवर्नमेंट का जो भी केसेस होते हैं या जो भी चीज होता है, ये देश के किसी भी न्यायालय में सेंट्रल गवर्नमेंट का पक्ष रख सकता है। दोस्तों अभी अगर हम बात करें तो अभी वर्तमान में आर वेंकटरमनी हमारे देश के अटॉर्नी जनरल है। अगर क्वेश्चन पूछ दे कि भारत के प्रथम अटॉर्नी जनरल कौन थे, तो आपको याद रखना चाहिए कि एमसी सीतलवाड़ जो थे वो हमारे देश के प्रथम अटॉर्नी जनरल थे। अभी वर्तमान में आर वेंकटरमनी है। अटॉर्नी जनरल का प्रोविजन हमारे भारत के संविधान के अनुच्छेद 76 में है। अटॉर्नी जनरल का कार्यकाल 6 वर्ष या 65 वर्ष होता है। अटॉर्नी जनरल को प्रेसिडेंट के द्वारा नियुक्त किया जाता है और उसके बाद अटॉर्नी जनरल को जो है first law officer of India यानी कि भारत के प्रथम विधि अधिकारी भी कहते हैं। एक और क्वेश्चन इससे पूछता है दोस्तों, आपको बहुत बार देखिएगा क्वेश्चन में देता है कि वो कौन सा व्यक्ति है जो ना तो लोकसभा का सदस्य है ना ही राज्यसभा का सदस्य है, इसके बावजूद भी वो लोकसभा या राज्यसभा के मीटिंग में भाग ले सकता है, तो याद रखिएगा वो हमारा अटॉर्नी जनरल ही होता है। ये बैठक में भाग ले सकता है, बहस में भाग ले सकता है, बस वोटिंग में भाग नहीं लेगा। जिस तरह से देखिएगा दोस्तों कि first law officer of India अगर पूछे तो अटॉर्नी जनरल हो जाएगा, उसी तरह प्रत्येक स्टेट में भी होते हैं। अगर आपसे पूछे कि first law officer of state, first law officer of state यानी कि राज्य का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है, तो याद रखिएगा इसे हम एडवोकेट जनरल कहते हैं। क्या कहते हैं? एडवोकेट जनरल कहते हैं, और हिंदी में इसको बोलते हैं महाधिवक्ता, महाधिवक्ता, ठीक है। और ये जो महाधिवक्ता है इसको कौन नियुक्त करता है? तो प्रत्येक राज्य में जो गवर्नर होते हैं, राज्यपाल नियुक्त करते हैं, और इसका प्रावधान आर्टिकल 165 में है, ठीक है। तो चलिए फिर हम आगे बढ़ते हैं। आगे देखिएगा दोस्तों कि अभी आप भारत के जो 49वें जो चीफ जस्टिस थे, मुख्य न्यायाधीश थे, यू यू ललित थे, उनका कार्यकाल लगभग 3 हफ्तों का था और उनके अभी रिटायर होते ही देखिएगा कि डॉक्टर वाई चंद्रचूड़ जो है अभी भारत के 50वें मुख्य न्यायाधीश यानी कि चीफ जस्टिस बने हैं। अगर हम बात करें सुप्रीम कोर्ट में तो आप पहले याद होगा कि पहले हमारे पास टोटल 30 + 1 यानी कि 31 टोटल नंबर ऑफ जजेस थे, लेकिन अब आपको इसकी संख्या बढ़कर अब आपका हो गया है 33 + 1 टोटल हो गया है। आपको पता है कि भारत के जो मुख्य न्यायाधीश है इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। अगर आप लोग current affairs में इंटरेस्ट लेते होंगे तो अभी एक न्यूज बहुत ज़्यादा चर्चा में चल रहा है कि जब हमारे उपराष्ट्रपति जगदीप जी धनखड़ जो बने हैं, उन्होंने एक मुद्दा पे को उठाया था, कोलिजियम ग्रुप। देखिए दोस्तों, अभी तक हमारे देश में आप देखिएगा कि जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं या हाई कोर्ट के जो जजेस हैं उनको कोलिजियम ग्रुप के द्वारा उनकी नियुक्ति किया जाता है। 99 संविधान संशोधन जो है आपका 2014 में हुआ था, 99th constitutional amendment 2014 में हुआ था। और इसी संविधान संशोधन के तहत पार्लियामेंट ने क्या किया कि कोलिजियम ग्रुप के व्यवस्था को हटा दिया और इसके जगह पे एक लाया गया था judicial appointment commission, judicial appointment commission. और इसी जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन को जजों के नियुक्ति के का अधिकार दे दिया गया। मतलब कि पहले से जो कोलिजियम ग्रुप के द्वारा जो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के जजों को नियुक्त किया जा रहा था, तो 2014 में पार्लियामेंट ने 99वां संविधान संशोधन लाया और उसके तहत कोलिजियम ग्रुप के व्यवस्था को हटाकर उसके जगह पे क्या ला दिया, जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन। और कहा कि अब सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में जो जजों की नियुक्ति होगी वो जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन के द्वारा होगा। लेकिन आप देखिएगा कि 2015 में आप पढ़े होइएगा दोस्तों सुप्रीम कोर्ट के बारे में कि सुप्रीम कोर्ट के पास एक जुडिशियल रिव्यू का पावर होता है। मतलब कि अगर पार्लियामेंट ने कोई भी ऐसा कानून बनाया है या राज्य की विधानमंडल ने भी अगर कोई भी ऐसा कानून बनाया है जिसमें अगर संविधान के बेसिक स्ट्रक्चर को वायलेट किया गया है, तो सुप्रीम कोर्ट अपने जुडिशियल रिव्यू के पावर के द्वारा उस कानून को इलीगल घोषित कर देगा और फिर वो लागू नहीं होगा। तो जब ये 99 संविधान संशोधन के द्वारा जब जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन बनाया गया कोलिजियम ग्रुप को हटाकर, तो सुप्रीम कोर्ट ने 2015 में अपने जुडिशियल रिव्यू के पावर का इस्तेमाल करते हुए ये 99वां संविधान संशोधन को अवैध घोषित कर दिया, जिसके वजह से ये लागू नहीं हुआ। ये बार बार क्वेश्चन भी पूछता है कि वो कौन सा एक संविधान संशोधन है जिसे सुप्रीम कोर्ट ने अवैध करार दे दिया था, तो ये 99वां संविधान संशोधन है। और उसके बाद से 2015 के बाद से देखिएगा कि अभी भी ये कोलिजियम ग्रुप जो है इसी के द्वारा सुप्रीम कोर्ट के जजों के या हाई कोर्ट के जजों की नियुक्ति होती है। अभी ये कोलिजियम ग्रुप बहुत ज्यादा विवाद में चल रहा है। चलिए आगे देखते हैं। जो डीआरडीओ है आपका, इसके हाल ही में आपको अध्यक्ष कौन बने हैं? समीर वी कामत को रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानी कि डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया है। याद रखिएगा दोस्तों कि ये जो आपका डीआरडीओ है इसकी स्थापना 1958 में हुआ था और ये डीआरडीओ का आपका हेडक्वार्टर कहाँ हो गया? तो न्यू दिल्ली हो गया। ठीक है, ये डीआरडीओ यानी कि डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के हाल ही में नए अध्यक्ष समीर वी कामत को नियुक्त किया गया है। डीआरडीओ की स्थापना 1958 में हुआ था और इसका अभी हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। नेक्स्ट पॉइंट हम देखते हैं, भारत के 14वें उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ बने हैं। आपको पता हो गया क्या कि अभी देश के हमारे जो 13वें उपराष्ट्रपति थे वेंकैया नायडू जी थे। वेंकैया नायडू का कार्यकाल पूरा हो गया और उनका कार्यकाल पूरा होने के बाद जगदीप धनखड़ जी को उपराष्ट्रपति नियुक्त किया गया है और ये भारत के 14वें उपराष्ट्रपति है। आपको याद होगा ये क्वेश्चन भी पूछता है कि who is the ex officio chairman of Rajya Sabha. ये क्वेश्चन दोस्तों बहुत बार पूछता है, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। ये देखिएगा, ये पूछा जाता है कि who is the ex officio, who is the ex officio chairman of Rajya Sabha, यानी कि राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है। तो याद रखिएगा कि जो देश के उपराष्ट्रपति होंगे वही राज्यसभा की अध्यक्षता भी करते हैं, इसीलिए उपराष्ट्रपति को हम राज्यसभा का पदेन सभापति यानी कि ex officio chairman of Rajya Sabha बोलते हैं। और याद रखिएगा दोस्तों, एक बार क्वेश्चन पूछा हुआ था कि उपराष्ट्रपति की सैलरी कितनी है, तो याद रखिएगा कि कभी भी उपराष्ट्रपति को उपराष्ट्रपति पद के लिए कभी भी सैलरी नहीं मिलता है। उपराष्ट्रपति को हमेशा राज्यसभा के सभापति के तौर पे सैलरी मिलता है। तो अगर पूछते कि उपराष्ट्रपति का सैलरी कितना है तो ये क्वेश्चन गलत हो जाएगा, because याद रखिएगा कि vice president receive salary as the chairman of Rajya Sabha, ठीक है ना, कि उनको जो सैलरी मिलता है, जो वेतन मिलता है उपराष्ट्रपति को, वो राज्यसभा के सभापति के पद के लिए मिलता है, ना कि उपराष्ट्रपति के पद के लिए मिलता है। चलिए आगे हम देखते हैं अगला पॉइंट कि परमेश्वरम अय्यर नीति आयोग के नए सीईओ बने हैं। स्टार्टिंग में देखिएगा जब 2015 में जब आपको ये नीति आयोग को जब इंट्रोड्यूस किया गया था तो बहुत सारे एग्जाम में आपको नीति आयोग का फुल फॉर्म आपसे पूछा गया था। बहुत सारे एग्जाम में आप देखे होइएगा कि नीति आयोग का फुल फॉर्म क्या होता है। तो एक तो याद रखिएगा नीति आयोग का फुल फॉर्म क्या है, National Institutional for Transforming India, for Transforming India, याद रखिएगा। आपको याद होगा कि पहले हमारे पास प्लानिंग कमीशन था, यानी कि योजना आयोग था, और योजना आयोग भारत में पंचवर्षीय योजना को तैयार करता था। लेकिन 2015 में नरेंद्र मोदी के आने के बाद जो ये प्लानिंग कमीशन था, योजना आयोग, उसको समाप्त कर दिया गया और उसके जगह पे आपको नीति आयोग को लाया गया, यानी कि National Institution for Transforming India. याद रखिएगा कि ये जो नीति आयोग है ये एक एडवाइजरी बॉडी है, एक सलाहकारी समिति है, और ये याद रखिएगा ये आपका नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, यानी गैर संवैधानिक संस्था। ये कॉन्स्टिट्यूशनल बहुत बार क्वेश्चन दे देता है कि which of the following are non constitutional body, यानी कि कौन गैर संवैधानिक संस्था है, और उसमें आपका नीति आयोग दे देगा। तो याद रखिएगा कि नीति आयोग जो है आपका ये नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, एक एडवाइजरी बॉडी भी है। उसके बाद इसका full form National Institution for Transforming India है। नीति आयोग की स्थापना आपको 1 जनवरी 2015 को हुआ, इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। और याद रखिएगा दोस्तों कि नीति आयोग का जो अध्यक्ष है हमेशा वही होता है जो देश का प्रधानमंत्री होता है। उसी तरह जैसे जो आपका जो नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल है, एनडीसी जो है आपका राष्ट्रीय विकास परिषद, वो भी एक गैर संवैधानिक संस्था है, उसके भी जो चेयरमैन है हमेशा प्राइम मिनिस्टर ही होते हैं। उसी तरह जो नीति आयोग है, नीति आयोग के चेयरमैन भी हमेशा प्राइम मिनिस्टर भी होते हैं। तो चूंकि अभी नरेंद्र मोदी प्राइम मिनिस्टर है तो इसीलिए नरेंद्र मोदी अभी क्या है, इसके अध्यक्ष है। जबकि अगर नीति आयोग के उपाध्यक्ष की बात करें तो सुमन के बेरी इसके उपाध्यक्ष है।
अगला देखते हैं दोस्तों, हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो दिलीप तिर्की जो है ये हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष बने हैं। देखिएगा कभी कभी क्वेश्चन पूछ देता है कि हमारे देश का राष्ट्रीय खेल क्या है। हम लोग हॉकी मान लेते हैं और छोटे मोटे एग्जाम में अगर आप हॉकी मार भी दीजिएगा तो आपको मार्क्स मिल जाते हैं। लेकिन अगर हम बात करें दोस्तों तो ऑफिशियली हाल ही में एक व्यक्ति के द्वारा आरटीआई किया गया था, राइट टू इंफॉर्मेशन, मतलब सूचना के अधिकार के तहत सूचना मांगा गया था कि हमारे भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है। तो आरटीआई में जो खुलासा किया गया उसके तहत हमारे देश का कोई भी ऑथराइज्ड नेशनल गेम नहीं है, मतलब कि हमारे देश में अभी कोई भी ऐसा खेल नहीं है जिसे राष्ट्रीय खेल के रूप में मान्यता प्रदान किया गया हो। लेकिन चूंकि हम हॉकी में ओलंपिक में सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल भी जीते हैं, सबसे ज़्यादा मेडल भी हमने हॉकी में जीता है, इसीलिए हम लोग बस मान के चलते हैं कि हॉकी हमारा नेशनल गेम यानी कि राष्ट्रीय खेल है, नहीं तो ऑफिशियली अगर बात करें तो हमारे देश का कोई भी राष्ट्रीय खेल नहीं है। तो अभी याद रखिएगा कि अभी जो हॉकी इंडिया है इसके नए अध्यक्ष दिलीप तिर्की को बनाया गया। अगला देखिएगा दोस्तों कि मनोज कुमार को खादी और ग्राम उद्योग आयोग के नए अध्यक्ष बनाया गया है। और उसके अलावा माधवपुरी बूच को जो आपका सेबी है यानी कि भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड यानी कि security exchange board of India, आपको पता है कि जितने भी हमारे देश में जो स्टॉक एक्सचेंज है उन सभी को रेगुलेट सेबी के द्वारा किया जाता है। और हाल ही में सेबी के नए अध्यक्ष के रूप में आपको माधवी पुरी बूच जो है आई हैं। अगला पॉइंट देखिएगा, राजीव कुमार भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त बने हैं। अगर हम बात करें कि हाल ही में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के आपका चीफ इलेक्शन कमिश्नर के तौर पे यानी कि मुख्य निर्वाचन आयुक्त के तौर पे किसे नियुक्त किया गया है, तो ये है हमारे राजीव कुमार है। देखिएगा दोस्तों, आपको पता होगा 1989 तक अगर हम बात करें तो इलेक्शन कमीशन यानी कि भारत के चुनाव आयोग में मात्र एक ही सदस्य हुआ करता था। 1989 तक election commission single body member यानी कि एक सदस्यीय संस्था के तौर पे काम करता रहा। फिर 1989 में हम देखते हैं कि इलेक्शन कमीशन में के दो और चुनाव आयुक्त को बढ़ाया जाता है और इसकी संख्या 3 हो गई। लेकिन फिर उसके बाद आपको 1990 में फिर से इसको एक सदस्यीय संस्था कर दी जाती है। लेकिन फिर से 1993 में एक अध्यादेश के माध्यम से इलेक्शन कमीशन को 3 सदस्यीय संस्था कर दिया गया और 1993 से लेकर आज तक इलेक्शन कमीशन में 3 मेंबर्स होते हैं। एक आपका मुख्य चुनाव आयुक्त यानी कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर और दो जो होते हैं वो अन्य चुनाव आयुक्त होता है। लेकिन हमेशा याद रखिएगा दोस्तों कि पावर तीनों का सेम होता है। अगर कोई भी डिसीजन लेना है तो कोई भी डिसीजन लेने से पहले वोटिंग होती है और बहुमत यानी कि मेजोरिटी के आधार पे कोई डिसीजन लिया जाता है।
अगर हम बात करें दोस्तों इलेक्शन कमीशन का, तो याद रखिएगा कि आर्टिकल 324 से लेकर आर्टिकल 329 के बीच में आपको इलेक्शन कमीशन की चर्चा की गई है। अगर हम बात करें कि भारत के प्रथम चुनाव आयुक्त, मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे, तो सुकुमार सेन थे। प्रथम कौन थे? सुकुमार सेन थे। और अभी वर्तमान में कौन है? तो राजीव कुमार है। अगला पॉइंट और अंतिम पॉइंट हम आज के current affairs की देखते हैं कि संजीव कुमार को भारतीय वायुसेना के नए महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। और याद रखिएगा कि आज हमारा जो वायुसेना है यानी कि एयरफोर्स है, इसकी स्थापना 8 अक्टूबर 1932 को की गई थी। और इसीलिए याद रखिएगा कि दोस्तों कि 8 अक्टूबर को हम लोग वायुसेना दिवस के रूप में मनाते हैं। 8 अक्टूबर को हम वायुसेना दिवस के रूप में मनाते हैं, यानी कि प्रत्येक वर्ष एयरफोर्स डे 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। तो चलिए आज का जो हमारा करंट अफेयर का जो सेशन था वो समाप्त हुआ। आप लोगों को कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताइएगा। आज के लिए धन्यवाद। ये हो गया, इसको कटिए फिर।